Hello friends, welcome to LEARNING UPFRONT INVESTING. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चार ऐसे नेक्स्ट जनरेशन stocks लेके आए हैं, नेक्स्ट जनरेशन बिजनेस लेके आए हैं, जहाँ पे promoters खुद अपनी ही कंपनी में अपने स्टेक खरीद रहे हैं, यानी कि अपने शेयर्स खरीद रहे हैं। और दोस्तों, अगर कंपनी के मालिक, कंपनी के promoters खुद अपनी ही कंपनी के स्टेक खरीदते हैं तो इससे पता लगता है कि कंपनी का आउटलुक, आउटलुक कितना सॉलिड है, कितना मजबूत है और आगे जाके कंपनी मल्टीफोल्ड ग्रो होने वाली है, मल्टी बैगर रिटर्न देने वाली है। And friends, all in all ये स्टॉक की स्ट्रेंथ को दर्शाता है। और दोस्तों, हमने पहले भी एक वीडियो किया था जिसमें हमने चार stocks कवर किए थे जिसमें promoters बाय कर रहे हैं। तो उसमें हमारे व्यूअर्स ने हमको ये पूछा था कि कुछ स्मॉल कैप और माइक्रो कैप stocks लेके आओ जहाँ पे promoters अपनी ही कंपनी में स्टेक खरीद रहे हैं। तो friends, here is the video for you. और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले बता देना चाहते हैं, ये कोई कॉल टिप रिकमेंडेशन नहीं है, ये वीडियो हम सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए बना रहे हैं। अगर आप किसी स्टॉक को खरीदना या बेचना चाहते हैं, आप खुद का एनालिसिस जरूर करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह भी जरूर लें। तो दोस्तों, पहले स्टॉक की बात करते हैं। यहाँ पे देखिए, promoters निरंतर कॉन्टिन्यूअसली अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं और दोस्तों पब्लिक से माल छीना जा रहा है, यानी कि जो रिटेल investor होते हैं, आप जैसे, मेरे जैसे, उनसे माल धीरे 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 खिसकाया जा रहा है और promoters अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं। तो promoters काफी स्मार्टली अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं। और यहाँ पे अगर मैं कंपनी के साइज की बात करूँ दोस्तों, मार्केट कैपिटल देखिए सिर्फ 592 करोड़। तो एक माइक्रो कैप कंपनी है, पेनी स्टॉक आप इसको बोल सकते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं, जितनी छोटी माइक्रो, जितनी छोटी मार्केट कैपिटल होगी उतना ज्यादा कंपनी में रिस्क होगा। तो फ्रेंड्स, रिस्की कंपनी है, तो आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से यहाँ पे इन्वेस्ट करके चल सकते हैं। और अगर इसके प्राइस की बात करूँ तो currently stock is trading at around 539 rupees और वहीं अगर 52 वीक हाई की बात करूँ तो 719 इसका 52 वीक हाई है और स्टॉक पीई 300 का है, तो थोड़ा सा प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है दोस्तों अनडाउटेडली। तो यहाँ पे अगर मैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करूँ तो 13 का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 10 का देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, इसका स्टॉक पीई काफी एक्सपेंसिव है, तो यहाँ पे हम टेक्निकल चार्ट में एक बार डिस्कस करेंगे कि किन किन लेवल्स पे आप नजर रख के चल सकते हैं। अगर फेस वैल्यू की बात करें तो face value is intact at rupees ten और प्रमोटर होल्डिंग आप देख सकते हैं, आप ऑलरेडी देख चुके हैं पिछली, अ, यहाँ पे 65.48 करंट होल्डिंग प्रमोटर की है और यहाँ पे भी, अ, 65.5 ऑलमोस्ट। अच्छा, रिटर्न्स देखिए दोस्तों, पिछले पाँच साल में 79.6% के सीएजीआर से इसने रिटर्न्स बना के दिए हैं और सेल्स ग्रोथ काफी शानदार है 78.3%। और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करूँ दोस्तों, ट्रिपल डिजिट में प्रॉफिट ग्रोथ हर कंपनी में आपको नहीं मिलेगी। कोई इक्की दुक्की मतलब बहुत रेयरली कोई कंपनी मिलती है जिसकी प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ तीन तीन डिजिट में देखने को मिलती है, यानी कि हंड्रेड से भी ज़्यादा देखने को मिलती है। And here is the company. दोस्तों, अगर डेट की बात करें, ऑलमोस्ट यहाँ पे डेट 3.33 करोड़ का है, लेकिन इसके पास रिजर्व जो है, कैश रिजर्व, वो बहुत ज़्यादा है, तो वर्चुअली हम इसको डेट फ्री ही मान के चलेंगे। अगर मैं पेट्रोस्की स्कोर की बात करूँ तो एट का पेट्रोस्की स्कोर यहाँ पे देखने को मिलता है, जो काफ़ी हेल्दी माना जाएगा। तो यहाँ पे रिजर्व देख सकते हैं दोस्तों, जितना इसके पास डेट है उससे कहीं ज़्यादा इसके पास रिजर्व है, यानी कि 10 करोड़ का रिजर्व है और 3 करोड़ का यहाँ पे डेट है। अगर मैं रिजर्व्स की बात करूँ तो दोस्तों रिजर्व्स कंटिन्यूसली बढ़ रहे हैं, और अगर मैं यहाँ पे टोटल एसेट्स की बात करूँ तो कंपनी के पास लॉन्ग टर्म में टोटल एसेट्स भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। और दोस्तों अगर मैं कंपनी के नाम की बात करूँ तो it is Tailor Made Renewables Limited. और दोस्तों जैसा कि इसका नाम है, ये एनर्जी में, ग्रीन एनर्जी में, क्लीन एनर्जी में, वाटर रिसोर्सेज मैनेजमेंट में, सोलर एनर्जी मैनेजमेंट में, तो इस तरह से काफी डाइवर्सिफाइड फील्ड्स में ये कंपनी काम करती है। और मुझे ये चीज इसकी सबसे अच्छी लगी। तो यानी कि जो इसके सारे बिजनेस वर्टिकल्स हैं वो सभी की सभी फ्यूचर ओरिएंटेड है दोस्तों, जहाँ पे फ्यूचर में काफी अच्छा स्कोप देखने को मिलेगा। हालाँकि थोड़ा सा डेट डेट देखने को मिलता है या पीई कह लीजिए हाई है, बट स्टिल डेट के अगेंस्ट इसमें कैश बहुत ज्यादा है और पीई रेशियो की मैं बात करूँ तो वो थोड़ा सा हायर साइड पे है। लेकिन यहाँ पे अभी हम टेक्निकल चार्ट में डिस्कस करेंगे कि किन किन लेवल्स पे आप इसमें नजर रख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं टेलर मेड रिन्यूएबल्स की टेक्निकल चार्ट की बात करूँ तो दोस्तों ऑल टाइम हाई 719 का है और 507 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर मैं इसके टेक्निकल्स को अच्छी तरह से स्टडी करूँ तो 400 पे मुझे काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन नजर आता है। दोस्तों यहाँ पे अभी स्टॉक थोड़ा सा गिरावट के मोड में है, आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके चल सकते हैं। और अगर ये आपको 400 के आसपास कहीं मिलता है वहाँ पे आप फर्स्ट इंस्टॉलमेंट लगा सकते हैं। अदर देन दिस नीचे की बात करें तो तीन सौ रुपए के आसपास इसका फिर नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है और वो भी काफी क्रूशियल है, वहाँ पे भी आप सेकंड इंस्टॉलमेंट लगा के चल सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों टेक्निकल स्टडी कीजिए और स्टॉक का जो सपोर्ट का लेवल है उसको आइडेंटिफाई कीजिए और अकॉर्डिंगली आप हर सपोर्ट में थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्टमेंट करके चल, चल, चलिए। This is the best and golden investment strategy in any stock. So let's check out our next stock now. So friends first things first, ये Promoters का स्टेक देखिए 56.17 से बढ़ के सीधा 71%, यानी कि 15% का डायरेक्ट जंप। और यहाँ पे माल किससे छीना गया? पब्लिक से माल छीना गया, डीआईआई से माल छीना गया। तो फ्रेंड्स, और सारा माल छीना किसने? Promoters ने और FII ने। ये देखिए FII का स्टेक भी यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है।
तो दोस्तों promoters are going strong in this company. और कुछ बेसिक फंडामेंटल्स की बात करूं तो मार्केट कैपिटल ये देख लीजिए 2000 करोड़ के आसपास है। आप इसको माइक्रो कैप कह लीजिए या फिर स्मॉल कैप कह लीजिए, it is totally up to you. Current price की बात करें तो 1398 का है। ऑल टाइम हाई इसका 1777 के आसपास है। पायोटिस की स्कोर की बात करें तो 7 के आसपास देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स जल्दी से इसकी बैलेंस शीट एक बार चेक कर लेते हैं। अगर मैं नेट प्रॉफिट की सीधी सीधी बात करूं ना दोस्तों, तो नेट प्रॉफिट ग्रोथ इसकी मुझे पर्सनली काफी स्ट्रांग नजर आती है। ये देखिए net profit year on year बढ़ता जा रहा है। अगर मैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करूं तो 20, 23, 17 यहाँ पे थोड़ा घटता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन कमबैक काफी स्ट्रांग है। तो मतलब on an average, average about 20 इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन हैं, तो 20 से ऊपर काफी स्ट्रांग माने जाते हैं, no denying the fact. Operating profit की बात करूं तो वो भी कंसिस्टेंटली बढ़ रहे हैं। सेल्स, सेल्स इसकी कंसिस्टेंटली बढ़ रही है। तो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट काफी हेल्दी है, बैलेंस शीट काफी हेल्दी है। और अगर मैं, अ, सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ को टेबल फॉर्मेट में यहाँ पे प्रिडिक्ट करूं तो आप देख सकते हैं 10 इयर्स में 19% का ग्रोथ है, 5 इयर्स में 27%, 3 इयर्स में 50%। सो वाई ऑन वाई बेसिस पे अगर मैं देखूं तो इसकी परसेंटेज, कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ की परसेंटेज बढ़ती ही जा रही है। और अगर मैं कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करूं तो दोस्तों कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी इसकी वाई ऑन वाई बेसिस पे बढ़ती ही जा रही है। तो friends now coming to the name of the company, और कंपनी का नाम आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। It is Expelio Solutions Limited. It is a part of Expelio Group in global engineering technology and, uh, consultancy service provider. तो ये इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइडर में डील करते हैं। और दोस्तों मैं कुछ और इसकी वेबसाइट पे काफी डिटेल में स्टडी कर रहा था, तो ये जो आने वाले टेक्नोलॉजीज है जैसे एआई होगी, आईओटी होगी, connected device, software management, DevOps, तो इन सब लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज पे भी ये काम कर रहे हैं। और अगर इसकी business diverse, geographical business diversification की बात करूं तो ये आप देख सकते हैं यूएसए में इनका बिजनेस है, यूके में, यूएई में, सिंगापुर में, फिलीपींस एंड बेल्जियम। और दोस्तों अगर इसका एक्सपीरियंस देखें तो 30 ईयर से भी ज्यादा का इसका एक्सपीरियंस है in all those, uh, geographical regions. तो ऑलमोस्ट सारी डिटेल आपकी स्क्रीन पे है, you can pause and go through these detail. और अगर मैं एक्सपीलियो के चार्ट की बात करूं तो यहाँ पे अभी स्टॉक थोड़ा सा मतलब फ्लैग पैटर्न की तरफ जा रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कंसोलिडेट कर रहा है। ये, ये जो लेवल है ना 1400 का, आप देख सकते हैं इसी लेवल के आसपास, इसी लेवल के इर्द गिर्द ये घूम रहा है। पहले भी यहाँ पे इसने इसी लेवल पे रेजिस्टेंस लिया था, फिर जब ऊपर गया फिर से रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे रेजिस्टेंस, तो 1400 का लेवल एक काफी स्ट्रॉन्ग लेवल है। और अगर आप इसमें इंटरेस्टेड है वो इन्वेस्ट करने में तो दोस्तों यहाँ पे 1400 के लेवल पे आप थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। डाउन द लाइन 1200 पे इसका एक नेक्स्ट लेवल पे सपोर्ट है। तो 1400, 1200, डाउन द लाइन 1000, कुल मिला के हर दो सौ रुपए के गैप में यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी मिलती रहेंगी। तो फ्रेंड जितना स्टॉक गिरे उतना ही इसमें आप खरीदारी करके चल सकते हैं। ऑल टाइम हाई की बात करूं तो 1874 का इसका ऑल टाइम हाई है और कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट ये अभी 20% के आसपास का डिस्काउंट आपको दे रहा है। अगर मैं आरएसआई की बात करूं तो 47 के आसपास इसका आरएसआई मेरे को शो हो रहा है। तो स्टॉक का नाम as you have already seen आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा है। So let's move on to our next stock now. लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। So let's come to the talking point now. अगर मैं Promoters की बात करूं तो इस स्टॉक में आप देखिए हर क्वार्टर ऑन क्वार्टर, हर क्वार्टर में Promoters यहाँ पे अपनी होल्डिंग बढ़ाते जा रहे हैं और पब्लिक से माल छीना जा रहा है और बीच में FII ने भी एंट्री अभी मार ली है लास्ट क्वार्टर में। तो Promoters यहाँ पे पब्लिक से माल छीन के खरीद रहे हैं, FII ने यहाँ पे स्टार्टिंग शुरू कर दी है इन्वेस्टमेंट की। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका स्ट्रांग होता जा रहा है on Q on Q basis. अगर मैं मार्केट कैपिटल देखूं दोस्तों 190 करोड़ ओनली, तो हाईली रिस्की कंपनी, तो आप अपने रिस्क एपेटाइट के अकॉर्डिंग यहाँ पे इन्वेस्ट करके चल सकते हैं। लेकिन करंट प्राइस की बात करूं तो ये उन लोगों के लिए शेयर है जो रिस्क लेना चाहते हैं और जो कहते हैं कि हमको 30, 40, 50 रुपए का कोई स्टॉक बताइए, तो ये 40 रुपए का स्टॉक है। ऑल टाइम हाई की बात करूं तो लगभग 48 रुपीस का इसका ऑल टाइम हाई देखने को मिलता है। तो Promoters की होल्डिंग देख ली है, सेल्स ग्रोथ, बाकी सारा चार्ट आपके सामने है। You can pause the video and go through it. तो दोस्तों सीधा टेक्निकल एनालिसिस पे चलते हैं। अब अगर मैं स्टॉक का नाम बता तो it is Magnum Ventures Limited, ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैग्नम वेंचर्स लिमिटेड। और दोस्तों मैग्नम का बिजनेस आप अपनी स्क्रीन पे पढ़ सकते हैं, मेनली इनका पेपर का बिजनेस है। और दोस्तों ये कंसिस्टेंटली कॉन्टिन्यूसली कैपेक्स करते जा रहे हैं। और अगर मैं इसके टेक्निकल्स की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे चालीस रुपए के आसपास स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। ऑल टाइम हाई की बात करूं तो 48 का इसका ऑल टाइम हाई है। और यहाँ पे हर 10-10 रुपए के गैप में सपोर्ट है, थर्टी रुपीज के गैप में सपोर्ट है और ट्वेंटी रुपीज के आसपास एक सपोर्ट है। तो यहाँ पे अगर आपको आप फर्स्ट इंस्टॉलमेंट 40 पे लगा सकते हैं, सेकंड के लिए आप 30 का वेट कर सकते हैं और अगर ये 20 के आसपास आता है तो वहां पे आप इन्वेस्टमेंट फर्दर करके चल सकते हैं। So friends let's move on to our next stock now. और आज का हमारा नेक्स्ट स्टॉक है और यहाँ पे अगर मैं लास्ट क्वार्टर की बात करूं तो दोस्तों सीधा ऑलमोस्ट 20%, लगभग लगभग 20% का जंप सीधा Promoters ने लगाया है। तो Promoters के पास 61% की होल्डिंग है और DIIs के पास ऑलमोस्ट 38% की होल्डिंग है। तो इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न काफी स्ट्रांग नजर आता है। और अगर मैं इसकी मार्केट कैपिटल की बात करूं तो 267 करोड़ का इसका मार्केट कैपिटल है और करंट प्राइस इसका ट्वेंटी रुपीज के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों अगर इसके नाम की बात करूं तो इसका नाम है Shri Ram multi tech limited.
दोस्तों, अगर इसके बिज़नेस मॉडल की बात करें तो इसका पैकेजिंग के वर्टिकल्स में बिज़नेस करती है अदर देन दिस इसके अगर बिज़नेस हॉरिजन्स की बात करें तो 75 परसेंट इंडिया से आता है 8 परसेंट तंजानिया से आता है यूके से 5 परसेंट नाइजीरिया से 4 परसेंट सऊदी अरब से 3 परसेंट श्रीलंका से 2 परसेंट और सिंगापुर से 2 परसेंट का बिज़नेस यहाँ पे देखने को मिलता है। और दोस्तों, इसके क्लाइंट्स काफ़ी डाइवर्सिफाइड लोकेशन में है, डाइवर्सिफाइड फ़ील्ड में है। और यहाँ अगर मैं टेक्निकल्स की बात करूँ तो दोस्तों अभी ट्वेंटी रुपीज के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर इसका आ, मतलब सपोर्ट लेवल देखूँ तो हर पाँच रुपए के गैप में यहाँ पे सपोर्ट नज़र आता है। सिक्सटीन पे एक सपोर्ट है, ट्वेल्व रुपीज पे एक सपोर्ट है और आठ आठ रुपए पे एक सपोर्ट है। यानी कि ऑलमोस्ट हर चार चार रुपए पे आपको एक सपोर्ट का लेवल नज़र आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर सिक्सटीन के आसपास आपको स्टॉक मिलता है तो आप एवरेजिंग करके चल सकते हैं। ट्वेल्व के आसपास मिलता है तो आप नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है हर चार रुपए के गैप में आप एवरेजिंग करके चल सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी की सारी कंपनीज़ माइक्रो कैप है, हाईली रिस्की कंपनी है। तो यहाँ पे जो रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर्स हैं वो ही यहाँ पे इन्वेस्ट करें। और आपकी स्क्रीन पे एक और वीडियो नजर आ रही है जहाँ पे Promoters अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं। तो फ्रेंड्स उस वीडियो को भी आप एंड तक जरूर वॉच करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching this video.